प्रवर्तन निदेशालय ने मुंबई कोर्ट में पंजाब नेशनल बैंक के करोड़ों रुपए लेकर फरार हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी के खिलाफ जवाबी हल्फनामा दाखिल किया है। ईडी का कहना है कि वो मेहुल चौकसी को मेडिकल सुपरविजन में भारत वापस लाने के लिए विशेषज्ञों की टीम के साथ एयर एंबुलेंस देने के लिए भी तैयार है। इसलिए ऐसे में स्वास्थ्य कारणों का हवाला देकर कानूनी प्रक्रिया को टालना गलत है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की धमकी पर ईरान ने पलटवार करते हुए कहा कि अगर अमेरिका उसकी तरफ एक गोली भी दागता है तो उसे उसका गंभीर खामियाजा भुगतना पड़ेगा। वहीं ट्रंप का कहना है कि उन्होंने ईरान पर सैन्य कार्रवाई इसलिए नहीं की क्योंकि इसमें 150 आम नागरिक मारे जाते। बता दें, ईरान द्वारा अमेरिकी ड्रोन मार गिराए जाने के बाद दोनों देशों के बीच संबंध और खराब हो गए हैं। शाहजहांपुर के नेशनल हाईवे 24 पर तेज रफ्तार कार एक खंभे से टकरा गई। कार में सवार तीनों लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक युवक को गंभीर हालत में अस्पताल पहुंचाया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। त्रिपुरा में मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव के नेतृत्व में विशेष पौधारोपण अभियान चलाया गया। इस अभियान के तहत एक मिनट में पैंसठ सौ पौधे लगाए गए। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि जन जागरूकता के अभाव की वजह से ग्लोबल वार्मिंग और पर्यावरण से जुड़ी चुनौतियां देश के सामने खड़ी हैं, लेकिन हमारा ये कदम त्रिपुरा को हरा भरा प्रदेश बनाने में ये प्रयास मददगार साबित होगा। महिला बाल विकास और कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी अपने दो दिवसीय दौरे के लिए अमेठी पहुंची, जहां उन्होंने डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के साथ एक कॉलेज में कल्याणकारी योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इस मौके पर प्रभारी मंत्री मोहसिन रजा भी मौजूद रहे। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एम वीरप्पा मोइली ने एक बड़ा बयान देते हुए कहा, लोकसभा चुनावों में पार्टी ने अगर जनता दल सेक्युलर के साथ गठबंधन नहीं किया होता तो वह 15 से 16 सीटों पर चुनाव जीत सकती थी। इसी के साथ ही उन्होंने बताया, लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और जद गठबंधन राज्य में केवल एक सीट जीतने में कामयाब रहा, जबकि भाजपा ने 25 सीटों पर जीत हासिल की। जम्मू-कश्मीर के शोपियां जिले में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच जमकर मुठभेड़ हो गई, जिसका मुंहतोड़ जवाब देते हुए सुरक्षा बलों ने इस कार्रवाई में दो आतंकियों को मार गिराया है। फिलहाल आतंकवादियों के खिलाफ मुठभेड़ अभी भी जारी है। दिल्ली के इलाके में कुछ नकाबपोश बदमाशों ने एक महिला पत्रकार को गोली मार दी, जिसमें वे गंभीर रूप से घायल हो गई, जिसे आनन फानन में इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले को संज्ञान में लेते हुए आरोपियों के खिलाफ जांच पड़ताल शुरू कर दी है। मथुरा के थाना सदर बाजार में एक यूनियन बैंक के एटीएम को कुछ बदमाशों ने तोड़ने का प्रयास किया, जिसमें नाकाम साबित होने पर बदमाश मौके से फरार हो गए। वहीं घटनास्थल पर पहुंची पुलिस ने एटीएम में लगे सीसीटीवी फुटेज के आधार पर मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है।